देश की जनता मुश्किल हालात का सामना कर रही है। एक तरफ महंगाई का अंबार है तो दूसरी तरफ लाचार सरकार है। इसलिए जनता ने भी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। हर तरफ हो रही किरकिरी से बचने के लिए अब केंद्र सरकार ने जनता को मामूली राहत दी है। आयकर रिटर्न भरने की अंतिम तारीख को कुछ महीने और बढ़ा दिया गया है। ये रिपोर्ट देखिए।
जब जब देश पर विपदा आती है तब तब सरकार लोगों को मामूली राहत देकर झुनझुना पकड़ा देती है। अब की बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। सरकार ने आयकर रिटर्न भरने की अंतिम तारीख बढ़ाकर वाहवाही लूटने की कोशिश की है। केंद्र ने वित्त वर्ष 2018 से 19 के लिए आयकर रिटर्न भरने की अंतिम तारीख और 2 महीने यानी 30 सितंबर तक बढ़ा दी है। आयकर विभाग ने कहा कि महामारी के मद्देनजर आयकर दाताओं को और राहत देते हुए केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि CBDT ने वित्त वर्ष 2018 से 19 के लिए आयकर रिटर्न भरने की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2020 कर दी है। इतना ही नहीं, अब आयकर रिटर्न भरना और आसान होगा क्योंकि आयकर विभाग ने 26 AS form जारी किया है। इससे आयकर रिटर्न भरना और आसान हो जाएगा। आपको बता दें कि 26 AS form एक सालाना Tax Statement होता है। इस फॉर्म में आपकी ओर से दिए गए टैक्स और किसी भी संस्था की ओर से काटे गए टैक्स की सारी जानकारी दर्ज होती है। ITR filing के वक्त इसकी जरूरत पड़ती है। पैन नंबर की मदद से आप इस फॉर्म Income Tax department की वेबसाइट से निकाल सकते हैं। सरकार ने जनता को Income Tax में तो राहत दे दी, लेकिन सवाल उठता है कि बाकी समस्याओं का समाधान कब होगा? क्या जनता बड़ी परेशानियों से जूझती रहेगी और सरकार मस्त रहेगी? हालात देखकर तो यही लगता है कि केवल लॉलीपॉप मिलेगा, पूरी राहत के लिए तरसना ही पड़ेगा। DB live ki report.